हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम circular plazo बनाएँगे। circular या फिर divider plazo भी हम इसको बोल सकते हैं। ये जो कपड़ा लिया हमने प्लाजो के लिए, इसके दोनों साइड पट्टियाँ हैं, इनको हम कटिंग करके अलग कर देंगे। और ये तीन मीटर कपड़ा हमने लिया है, circular हैवी घेर वाला प्लाजो हम बनाएँगे इसमें से। और इसके ऊपर हम बनाएँगे ब्लाउज। तो ब्लाउज के लिए हमने ये कपड़ा लिया है, इसके ऊपर ये हमने लिया है अस्सी सेंटीमीटर। इसमें हम थ्री फोर्थ स्लीव बनाएँगे, यानी कि साढ़े दस इंच की हम इसमें स्लीव्स बनाएँगे। और कॉटन का हमने इसके साथ इनर लिया है, ये इनर हमने लिया है चार मीटर, ब्लाउज में भी लगेगा और प्लाजो में भी लगेगा। कटिंग रहेगी प्लाजो की सिंपल और stitching हम कुछ अलग तरीके से करेंगे, क्योंकि हमें ये ब्लाउज के ऊपर बनाना है कस्टमर का। तो ऊपर से हमने कमर का नाप लेकर, कमर है बत्तीस, उसमें चार इंच ऐड करके हमने कमर को कटिंग कर लिया, जैसे circular plazo cutting करते हैं बिल्कुल वैसे ही। और फिर लंबाई है इसकी उनतालीस इंच, तो हम अड़तीस इंच को माप करके कटिंग कर लेंगे। देखिए इंची टेप को इस तरह से रखेंगे और घुमाते हुए गोलाई में निशान लगा लेंगे। और नीचे जो जोड़ है उसको कवर करने के लिए नीचे से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको इस तरह से फोल्ड करके रख लेंगे। इसी जोड़ के ऊपर आधा इंच कपड़ा इसके ऊपर चढ़ा कर रखेंगे, ताकि जब हम सिलाई लगाएँगे तो उसका मार्जिन अलग से नहीं लेना पड़ेगा। तो इस तरह से कपड़े को सेट कर देंगे। जो नीचे की साइड है उसको हम फोल्ड करके इस तरह से कपड़े को सेट कर लेंगे। और ऊपर से जितने हमारे प्लाजो की लंबाई है, जितना भी ऊपर बेल्ट लग, लगेगा उतना इंची टेप ऊपर निकाल देंगे। तो यहाँ मैं डेढ़ इंच तक का बेल्ट लगाऊँगी। डेढ़ इंच इंची टेप ऊपर निकाल करके फिर लंबाई का निशान लगा लेंगे उनतालीस इंच पर। तो इस तरह से घुमाते हुए गोलाई में निशान लगा करके यहाँ इसी निशान के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारे circular plazo की कटिंग हो जाएगी। ये नीचे से कटिंग करने के बाद फिर हम आसन को कट कर लेंगे। तो जैसे हमने निशान लगाया है बिल्कुल इसी पर से हम इसको कटिंग कर लेंगे। और यहाँ से जो हमने जोड़ के लिए इसके ऊपर एक्स्ट्रा कपड़ा लगाया है उसको भी बीच में से कट कर लेंगे। ये हमारा यहाँ से प्लाजो में जोड़ आएगा और सिलते समय इस जोड़ को हम पीछे की साइड रखेंगे, आगे की साइड नहीं रखेंगे, तो आगे से जोड़ दिखाई नहीं देगा। अब हम यहाँ लगाएँगे आसन का निशान, करेंगे आसन कटिंग। तो आसन के लिए हम तेरह इंच पे निशान लगा लेंगे ऊपर से, इस तरह से नीचे की साइड तेरह इंच पे निशान लगा लेंगे।
और फिर बराबर में ढाई इंच पे एक निशान और लगा लेंगे क्रोच एरिया बनाने के लिए और इस निशान को ऊपर तक मिला लेंगे। अब यहाँ से गोलाई करते हुए आसन की कटिंग कर देंगे। इस तरह से हमारे प्लाजो की कटिंग हो जाएगी। तो प्लाजो हमारा कटिंग हो चुका है। ऊपर से जो बेल्ट हम लगाएँगे वो बाद में इसकी कटिंग करेंगे बेल्ट के हिसाब से। और अब हम करेंगे इनर कटिंग। इनर को भी हम बिल्कुल उसी के हिसाब से कट करेंगे। ऊपर से तो बिल्कुल मैन कपड़े को सेट करके उसी के नाप का कट कर लेंगे आसन तक। और नीचे का जो हम कट करेंगे वो दो इंच कम कट करेंगे। जो मेन फैब्रिक की लंबाई है उससे आसन को हम दो इंच कम रखेंगे। तो इस प्रकार से हम इनर की कटिंग कर लेंगे और सेम वैसे ही जोड़ इनर में भी लगेगा जैसे हमने मेन फैब्रिक में जोड़ लगाया था उसी तरह से। और ये देखिए दो इंच हम ऊंचा रखेंगे इनर को और यहाँ से कट कर लेंगे। और ये कटिंग होने के बाद जो हमने ये जोड़ के लिए कपड़ा इसके ऊपर चढ़ा करके रखा है, इसको भी हम बीच में से कट कर लेंगे। ये हमारा इनर में भी जोड़ लगेगा और मेन फैब्रिक में भी लगेगा, दोनों में जोड़ लगेगा। तो इस तरह से circular plazo या divider plazo जो कुछ भी कहे हैं उसका कटिंग हो चुका है। अब हम करते हैं सिलाई। तो सबसे पहले दोनों साइड के आसन पे सिलाई लगा लेंगे, बीच में मेन फैब्रिक को रखेंगे, एक इनर ऊपर रखेंगे, एक इनर को नीचे रखेंगे और दोनों आसन पे सिलाई लगा लेंगे और साथ में इंटरलॉक भी कर लेंगे। ये सिलाई होने के बाद ये जो ऊपर का एरिया है जहाँ से हमने बेल्ट अटैच करनी है वहाँ कच्ची सिलाई लगा लेंगे, ताकि जब हम बेल्ट अटैच करेंगे तो ये कपड़ा ना खिसके। और यहाँ नीचे जो जोड़ हमने कटिंग किया था वो जोड़ लगा लेंगे इनर में और मेन फैब्रिक में, दोनों में जोड़ लगा लेंगे। तो इस तरह से आसान तरीका है ये बनाने का circular plazo. इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और जल्दी से हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से जोड़ लगा करके हमने पूरा जो है सील लिया है और इंटरलॉक भी कर दिया है अंदर की साइड। और जो मेन सिलाई है नीचे की आसन की सिलाई, उसको हम बीच में से, आसन के बीच में से पकड़ के सिलाई लगाएंगे। तो देखिए पहले बेल्ट का काम कर लेते हैं। बेल्ट को हम आगे का जो आसन है उसको छोटा करने के लिए आगे से हम डेढ़ इंच का कटिंग कर देंगे इस तरह से तिरछा करके, और जो पीछे का आसन है उसको हम बड़ा रखेंगे। ये हम कुछ अलग स्टाइल से बनाएँगे क्योंकि इसको हमें पहनना है ब्लाउज़ के ऊपर। अगर कुर्ती के ऊपर पहनते तो इसमें पूरे में नेफा बनाते और लास्टिक डाल देते, सिंपल तरीके से बन जाता। अब साइड में इसको लगाएँगे चैन, तो चैन के लिए हमें यहाँ से कट लगाना पड़ेगा। हमने निशान लगा लिया है चैन के हिसाब से और यहाँ पर सिलाई लगा करके फिर हम कट लगाएँगे। तो सिलाई हम इसलिए लगाएँगे, अगर हम पहले ही कट लगाएँगे तो हमारा यहाँ पर कपड़ा भी फिसलना है और फिर इनर भी इधर उधर हो जाएगा। तो उससे पहले हम यहाँ कच्ची सिलाई लगा लेंगे तो इसके साथ इनर अच्छे से अटैच हो पाएगा और फिर यहाँ से कट लगा करके हम यहाँ चैन लगा लेंगे। तो चैन लगाने के लिए जहाँ से हमने कट लगाया है उससे नीचे थोड़ी सी हमने सिलाई भी लगानी पड़ेगी कपड़े को तिरछा करने के लिए। और हल्की सी यहाँ पे हमने दो तीन इंच की दूरी तक तिरछा करके सिलाई लगा दी और ऊपर का कट करके इंटरलॉक कर लिया। ठीक है, अब हमने ये बेल्ट ली है ब्लाउज में से, इसकी हम बेल्ट बनाएँगे। ये कमर हम उतनी ही रखेंगे जितनी कस्टमर की कमर है। तो हमने ये बत्तीस कमर के हिसाब से यहाँ पर साइज मापना है। तो बत्तीस पर निशान लगा करके जो भी कपड़ा एक इंच का बचेगा वो मैं वो चैन की साइड निकाल करके और चैन के अंदर इसको दबा दूँगी फोल्ड करके। तो इस तरह से ये तिरछा करके यहाँ पर मैं चैन लगा दूँगी और ये कपड़ा जो है ये हमारा बेल्ट में काम आएगा। तो अब चैन लगाने के लिए हमें यहाँ सिंगल फुट का इस्तेमाल करना होगा। तो सिंगल फुट मैंने मशीन पे लगा लिया है, जहाँ पर भी निशान लगाया है वहाँ पे हम लगाएंगे चैन। और ये देखिए इस तरह से चैन को हम लगा करके देखेंगे किस साइड से इसकी सीधी है। और चैन का ये जो किनारी है ये हल्की सी अंदर की साइड दबाते हुए सिंगल फुट से हम चैन की सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से सिंगल फुट से जब हम चैन लगाएंगे तो हमारी चैन का पता भी नहीं चलेगा बंद होने के बाद कि यहाँ पर चैन है कि नहीं। और फिर बंद करके चैन को सेट करेंगे और दूसरी साइड की जो सिलाई लगाएंगे वो चैन की नीचे की साइड से लगाएंगे। थोड़ी सी दूरी पर सिलाई लगाने के बाद चैन को खोल देंगे और बाकी जो ऊपर की सिलाई है उसको कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह से हम ये साइड की चैन लगा देंगे। divider में वैसे हम अगर कुर्ती के नीचे स्कर्ट बनाते तो यहाँ हम चैन नहीं लगाते, खाली इलास्टिक लगाते ऊपर और सिंपल हमारा काम ख़त्म। पर अब ये हमें बनाना है ब्लाउज के ऊपर, तो हम इसमें चैन भी लगाएंगे और यहाँ हम बेल्ट भी लगाएंगे। बेल्ट के लिए ये हमने पेस्टिंग पेपर ली है जिसकी चौड़ाई है डेढ़ इंच और इसको हम कमर से दो तीन इंच एक्स्ट्रा ही रखेंगे क्योंकि कमर का नाप लेने के बाद फिर इसमें हम एक्स्ट्रा इसलिए रखेंगे, उसमें हम हुक लगाएँगे बंद करने के लिए। तो इस तरह से हमने कपड़ा लिया है, एक साइड से आधा इंच ज़्यादा रख करके इसके ऊपर कच्ची सिलाई लगा लेंगे और दोनों साइड आधा इंच आधा इंच कपड़ा रख के एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे और एक साइड से फोल्ड कर देंगे, एक साइड से हम इनर रख करके इनर की सिलाई कर लेंगे, क्योंकि नीचे की साइड हम इनर नहीं लगाएँगे तो इसमें जो सितारे का वर्क है वो फिर अंदर की साइड से चुभेगा, इसलिए हम एक साइड से इस पर इनर अटैच कर लेंगे ताकि हमारा जो वर्क है कपड़े में वो पहनते समय चुभे ना। तो इस तरह से इनर को अटैच कर लिया और इस साइड से हम निशान लगा लेंगे ता, ताकि जब हम बेल्ट को जोड़ें तो बराबर से सिलाई लगे। तो यहाँ देखिए मैंने कमर के हिसाब से माप करके निशान लगा लिया। जो बाकी का कपड़ा है उसमें हुक लगाने के बाद फोल्डिंग के काम आ जाएगा। तो एक साइड से माप करके पिन लगा दी है और दूसरी साइड से जहाँ से निशान हमने लगाया था कमर के हिसाब से वहीं से रखते हुए ये सिलाई लगा लेंगे। और जो नीचे का कपड़ा है जो हमारा circular वाला, उसको हम बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे। अगर उसको खींचेंगे तो वो खिंच जाएगा, बध जाएगा, क्योंकि वो हमने उरेब में cutting कर रखा है, इसलिए उसको बिल्कुल भी नहीं खींचेंगे। जहाँ पर भी है सॉफ्ट हाथ से पकड़कर ही सिलाई लगाएँगे। तो अब देखिए हमने कमर का नाप लेते हुए यहाँ से और इस तरह इसको फोल्ड करके यहाँ पर अच्छे से माप करके निशान लगा लेंगे दोनों साइड और फिर यहाँ लगाएँगे हुक, दोनों साइड हुक लगा लेंगे। तो इस तरह के ये हुक हैं, इनको हम लेंगे और ऊपर से देखिए दबा करके इसके जो कोने हैं नीचे की साइड निकल आएँगे और नीचे इस तरह की पत्ती होगी उसको डाल करके हम पेचकस से अच्छे से दबा करके ठोक देंगे। अब ये जो कपड़ा है उसको फोल्ड करके इस तरह से और यहाँ हम सुई से इसको सिलेंगे ताकि ये नज़र नहीं आए बाहर की साइड। और ये देखिए इस तरह से हमने ब्लाउज इसका रेडी किया है और पाइपिंग निकाली है बाजू पे और गले पे पाइपिंग निकाली है। और अभी इसकी तुरपाई नहीं हुई है तो इतनी फिनिशिंग नहीं लग रही। प्रेस और तुरपाई होने के बाद इसकी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो इस तरह से हमने इसका ब्लाउज रेडी किया है। और इसके ऊपर ये बनाई है स्कर्ट। ये हेल्दी प्रोग्राम के लिए एकदम परफेक्ट ड्रेस है। इस इस तरह की आजकल ड्रेस चली हुई है। और ये देखिए साइड में चैन बिल्कुल भी नज़र भी नहीं आई कि कि यहाँ पे चैन लगी है कि नहीं। और यहाँ हमने लगाए हैं हुक। और इस तरह से ये आप घेर देख सकते हैं, स्कर्ट का काफ़ी घेर है। और नीचे हम इस पे करवाएँगे पिको, तो अभी पिको भी नहीं हुआ है। तो, तो आगे का जो है आसन हमने छोटा रखा है और पीछे का इसका लंबा रखा है, इसीलिए ताकि इसकी फिटिंग अच्छी आए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब।